नमस्कार मेरे किसान बाईो किसान साथियों पौदे गन्ये में ज़्यादा कल्ये कैसे ले क्योंकि ज़्यादा कल्यों का मतलब है ज़्यादा गन्ये और ज़्यादा गन्यों का मतलब है एक बहुत अच्छा उत्पादन अपनी गन्या फसल से निकाल सकते है और इस बार ये सवाल जादा तर मेरे किसान भाई इसलिए भी पूछ रहे हैं क्योंकि अगेत्ती गन्ने की फसल में बरसात के करण जमाव कम आए हैं इसलिए मेरे किसान साती चाते हैं कि जितना भी जमाव आया है उसमें हम बहुत अच्छे अगर कल्ले निकालने तो निश्चित रूप से एक बहुत अच्छा उत्पादन हम अपने गन्ना वसल से ले सकते हैं किसान भाईयो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक फॉर्मूला बताने वाला हूँ एक माइक्र नूट्रियंट का फॉर्मूला अगर आप यह फॉर्मूला यह दोन्नों खाद मिलाके अपनी पौदे गन्ने में पहले पानी पहीं डाल देते हैं तो निश्चित रूप स से आपके बहुत जबर्दस्त ब्याति स्टार्ट हो जाएका किसान भायों किसान सात्यों आप सब भी जानते हैं हमारी किशबी प्रारंबिक पोशक तत्व जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास इन पर हम विशेस रूप से ध्यान रखते हैं और इनका सभी किसान भाईयों को पता भी है किसान सात्यों नाइट्रोजन फास्फोरस और पोटास इन तत्वों की पूर्ति तो हो अवशक है ही लेकिन अगर आपको अपनी फसल से बहुत अच्छे कर लेने लें तो आपको एक अच्छा माइकरोन नूट्रेंट लेना होगा जिसके अंदर सेकिंडरी पॉशक तत्वों दुत्यक पॉशक तत्व की मात्रा है वो भरपोर रूब से हो और थोड़ी थोड़ी मात्रा में जो हमारे अन्य शुक्सम से भी सुक्सम पोशक तत्वे हैं वो भी हो तो निश्चित रूप से हमारी जो फसल है वो बहुत अच्छा भ्यात निकल लेगे और जितने भी कल्ले हमारी फसल में निकलेंगे वो स्वस्थ होंगे और पून रूप से गंडों में परिवर्थित हो पाईगे किसान सातियों अगर हमारी मिठी सही है और हम सही हादों का चैन करते हैं सुरवात के दो तीन पानी तक तो निश्चित रूप से हमारी जो फसल है उसमें स्वत्य ही बहुत अच्छे कल्ले निकल जाते हैं लेकिन कई मेरे किसान साति कहते हैं कि हमारे केत में तो कल्ले निकलते ही नहीं है किसान सातियों आप स्वम मैसूस करिए कि आपने पिछली बार सलफर बोरोन कैल्सियम मेगनीशियम पोटेशियम जिंक फैरस मॉली बेड़नम यह जो सुक्षम पोशकतत्य है और जो मैं पेडल रहे हैं तो किसान भाई निश्चित रूप से हमारी फसल ब्यात करेगी किसान साथियों बुआई के 20 दिन 25 दिन या 30 दिन बाद जब आप अपनी घंणा फसल को पहला पानी दे कभी कभी स्थिति ऐसी होती है कि 20 दिन पर भी देना पड़ जाता है और कभी स्थि प्रकार से बुआई के समय खादों का इस्तमाल करें तो किसान भाई अगर आप 30 दिन पर पहला पानी अपनी घंणी की फसल को दे रहें तो आपको एक बैग एनपी के का लेना है किसान भाई एनपी के खाद के अंदर तिन्नों जो प्रारंबिक पोशक तत्वें वो इस्तमाल करें तब भी आपको पहले पानी पे एक बैग प्रती एकड एनपी के खाद लेनी है उसके साथ आपको लेना है किसान भाई ओ एरीज कंपनी का कैल बॉर यह प्रोड़क्ट इतना जवर्दस्त है किसान भाई ओ इसके इतने बहतरिन परिनाव आपको मिलेंगे क्य आपको पड़ जाएगा इसके अंदर सल्फर लगभग 12 परतिशत बोरोन 11 परतिशत कैल्सियम 11 परतिशत थोड़ा बहुत 1.5 परतिशत उपर नीचे हो सकता है यह तत्व और किसान भाई इसके अंदर मैगनीशियम लगबग 1 परतिशत है पोटेशियम की मात्रा भी लगब परतिशत के असपाथ इस प्रोड़क्ट के अंदर आती है यानि दृत्य पोशत तत्वी भी इसके अंदर और इसके अंदर थोड़ा सा बोरोन भी बहुत ही जवर्दस्त काम करता है ब्यात पर हरेपन पर 11 प्रतिशत बोरोन की मात्रा Aries Company के के अंदर आती है आपको इसके साथ एक सीक्रेट फॉर्मूला मैं आपको जो बताने की बात कर रहा हूं वो यह है कि 10 किलो यह यह प्रोड़क्ट तो आपको लेना ही है एक बैक के साथ इसके साथ आपको लेनी है 10 केजी सागरी का सागरी का सब जगे मिल जाती है इस सागरी का मैं क्यों मिल वा रहा हूं किसान जाती हो जैसा कि इसके अंदर पॉषकत्तवे हैं सागरी का के अंदर हर्मोन आ जाती है यानि हम उनको पॉषकत्तव तो देा ही रह आई नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, सल्फर, बोरोन, कैल्सियम, मैगनीशियम, पोटेशियम, जिंक, मॉलीबेडनम, फैरस, सब कुछ दे रहे हैं किसान भाईयो, अगर हम हार्मोन भी दे दें अपनी फसल को, पहले ही पानी पे, कौन से हार्मोन, साइटोकैनी, आक्सीन, जिब्रेलिंग, जो हार्मोन हमारी फसल को ब्यात करवाने पे मजबूर कर देते हैं, कि आपको ब्यात करना ही करना पड़ेगा, किसान भाईयो, सागरीका के अंदर ये सारे हार्मोन आते हैं, और क्योंकि हमने उसको न्यूट्रिशन बहुत अच्छा दे दिया, पहले ही प किसान भाईयो, इन दोनों प्रोड़क्ट की कोस्टिंग भी बहुत जादा नहीं है, कैल्सियम की पूर्ती हो जाएगी, कैल्सियम बहुत ही जवरदस्त काम करता है, ब्यात के कल्लों पे, मैंने कई सारी वीडियो में पहले भी बता है, बोरोन बहुत अच्छा काम करता है, सल्फर बहुत अच्छा काम करता है, और किसान साथियो, इनकी जो कॉस्टिंग है, दोनों प्रोड़क्ट की लगबग 1100 रुपे का, तो ये Aries कंपनी का कैल्वोर पड़ेगा, और किसान माईयो, 410-15 रुपे की 10 किलो सागरी का पड़ेगा, और किसान माईयो, एक NPK का बै बार बार आपको डालने के अवस्टा नहीं पड़ेगी, एक चीज और मैं आपको बता दू किसान माईयो, ब्यात जब कोई फसल करती है, उसका एक समय होता है, यानि कि जो 30 दिन पे हम पहला पाने दे रहें, उससे 60 दिन पे जो भी बच्चा हमारी फसल देगी, उसको हम ग हमारी फसल को हलका करने का काम करते हैं, तो ये जो डोज है, ये संपून खाद हो गया, इसके बार कोई तत्व बचता ही नहीं है, इसी से ही आपकी जो गन्य की फसल है, वो पून रूप से विक्सित हो जाएगी, पून रूप से चलना सुरू करतेगी, पून रूप से प्रोड़क्ट आपने सारे बता दिये, नहीं किसान भाई हो, पहले भूआई पर आपको बहुत अच्छी खादे देनी हैं और उसके बाद पहले पाड़ी पर, उसके बाद आपको सिर्फ एक डोज मिट्टी चड़ाते वक्त देनी है, और आपका गन्ना इन तीन डोज में अपने गन्ने में या देड़ महिने पर उससे ही आपकी गन्ना फसल बिल्कुल पूर्णूरूफ से तयार हो जाएगी, और बहुत अच्छे अच्छे प्रोड़क्ट एरिस कंपनी के ओर भी हैं, जिनके अंदर बहुत अच्छे माईकर नूट्रिंट है, उन पर मैं आगे वीडियो बनाऊंगा, और किसान भाईयो, पहले पाणी पर यह जो फॉर्मूला है आप इस्तमाल करें, जबर दस्तर रिजट आपको मिलेंगे, दन्यवाद।